दोस्तो रिचार्ज आफर इस दिवाली अगर आप भी अपने सीम कार्ड में रिचार्ज आफर जानने की कोशिस कर रहें तो इस वीडियो को अंत तक देखेगा क्योंकि आपको पता है कि हर दिवाली पे रिचार्ज पे चूट होता है और मेरे पास बहुत सारे कस्टमर आकर पूछते हैं भाईया रिचार्ज पे कौन सा चूट है तो आपको बताते हैं रिचार्ज आफर के बारे में तो सबसे पहले बात करते हैं जियो के बारे में क्या जियो इस दिवाली आपको रिचार्ज आफर देगा और देगा तो कौन से प्लान में क्या देगा तो सबसे प दुख भी होगा गुसा भी आएगा सब कुछ आएगा जानने के बाद तो जीयो कंपनी ने इस दीवाली पर यानि एक साल बाद कस्टमर को रिचार्ज आफर जो दे रहा है रिचार्ज बढ़ाने के बाद ओ है 899 के प्लान में अब 899 का प्लान जो 90 दिन के लिए इसमें केव तो आपको क्या लग रहा है बताईएगा लेकिन एक और जान जाएगे 3500 रुपया का जो प्लान 3599 का प्लान है एक साल का उस पे रिचार्ज आफर है तो उस पे क्या आफर है भी है एक साल का हमने प्लान कराएंगे तो हमको आफर देरा क्लिए क्या क्या वगएर वगएर व तो हमने पूरा चान मारा की रिचार्ज आफर दिवाली पे जीओ ने क्या निकाला है तो कुल मिला जूरा करें दो प्लान में क्यों रिचार्ज आफर निकाला है जिसके कोई भी महतों नहीं है आपको क्या लगता है कमेंट करिएगा लेकिन अगला प्लान जांजे एरटेल के देखा बारी की से समझा तो वहां पे भी कोई भी रिचार्ज आफर दिवाली का नहीं मिल रहा था तो यह रहा आपका दिवाली आफर जो की कमपनी एक भी रिचार्ज आफर नहीं दे रही है पहले का होता था रिचार्ज आफर मिलता था अब रिचार्ज प्लान बढ़ाने क के बाद भी अब रिचार्ज आफर नहीं मिल रहे हैं तो इस पर आपका क्या कमेंट है कमेंट करिएगा ताकि कंपनी को पता चल सके कि कस्टमर का क्या रहा है और आपके राय के अनुसार है हमने दिवाली रिचार्ज आफर के बारे में वीडियो बनाया जो कि कुछ नहीं कर दो